जैहिंद एवरीवन, दक्षम बलेटरी स्कूल में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुर्कुल कुरुषेत्र के रियेग्जामिनेशन के बारे में तो रियेग्जामिनेशन के क्या सलेबस रहने वाला है उस विचे में बात करेंगे जैसा कि हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्लास 5 से 9 तक के सलेबस के बारे में तो देख लेते हैं क्या क्या सलेबस रहता है किस तरीके से पेपर आता है कितने मर्क्स का पेपर आता है कितना समय आप लोग को दिया जाता है जो आपका paper आता है वो descriptive mode में paper आता है आपको यह लिखना होता है writing करने के लिए paper आता है आपको और जो इसकी merit जाती है वो competitive exam है लेकिन कम से कम आप मान के चले कि 85 प्लस आपको score करना होता है out of 100 तो देगे यहां पर 100 marks का paper आता है और 2 hours आपको दिये जाते हैं सब्सक्राइब की बात करें तो class 9 के लिए English portion सबसे पहले grammar determiner synonyms antonyum narration voice form of verb conjunctions paragraph based on visit experience cultural and national festival and personalities यह आपका English का syllabus हो गया mathematics की अगर हम बात करें mathematics में आपका compound interest profit loss equation one variable rational number square root cube root exponent and power algebraic expression and mentionation 25 marks की आपकी grammar नहीं होती है English और 25 marks का अपका mathematics same 25 marks की आपकी science आई है जिसमें microorganism reproduction in animals light and reflection chemical effect and current combustion and flame अगर social science की बात करें तो 15 marks की आपकी social science आएगी जिसमें social science में आपके when the people rebel 1857 and after freed from trade to territory the company establishment and power industries agriculture and public facilities यह पांच चैप्टर आपके social science में आपके 15 marks हिंदी के अगर बात करें तो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द संधी वाक्या विचार प्रतिय समास कुल दस नंबर के आपकी हिंदी आनी है इट मेंस टोटल सो नंबर का आपका पेपर आएगा और आपको लिखने के लिए दी जाएंगे टू आर्स आगे बात करते हैं क्लास एट्स के लिए तो देखें क्लास एट्स के अगर हम बात करें तो ग्रैमर में करेक्ट फॉर्म ओफ वर्ब्स आपकी आएंगी आर्टिकल प्रिपोजिशन आएगा वोकेबलरी डिग्री ओफ एड्जेक्टिव नंबर जेंडर वोईस टोटल 25 मार्क्स के आपकी इंग्लिश आनी है मैथमेटिक्स 25 मार्क्स इंटीजर्स फ्रेक्शंस सिंपल इक्वेशन लाइस एंगल्स ट्राइंगल और कॉंगुरेंसी कंपेरिंग क्वालिटी एंजेब्र पेरिमेटर एंड एरिया एक्स्पोनेंट पावर सिंपल इंट्रेस 25 मार्क्स का यह आजाएगा हिंदी की बात करें हिंदी आपकी 10 माक्स कि आएगी उपसर्ग विलोम सब्स अशुदिया अंसोदन विशेशन अविकारी सब्स अगर साइंस की बात करें 25 माक्स नीटिशन इंट्रीशन इन अनिमल्स एसीड बेसें साल्स अच्परेशन इन और यहाँ पर नंबर लिखे मे का आपका आना है तो टू और का पेपर क्लास एट के लिए भी रहने वाला है और टोटल हंडेट मार्स का पेपर आएगा अगर क्लास सेवन्त के लिए बात करें इंग्लीश 25 मार्क्स नंबर एंगेंडर आर्टिकल और प्रिपोजिशन नाउन फ्रोनाउन एंटोनिम सिनोनिम voice and tenses 25 marks mathematics 25 marks hcf lcm interior maturation unitary method algebra and proportion fraction and decimal understanding elementary shapes and simple interest यह आपका mathematics 25 marks का आना है हिंदी की अगर हम बात कहें तो हिंदी total 10 marks की आएगी जिसमें सब्द विचार कारक काल है उसके भेद अशुद्या संसोधन मोहावरे लोकुक्तियां यह आपका total 10 marks science 25 marks जो chapter इसमें आने हैं देगे पांची chapter यहां पर आएंगे light component of food electricity and circuits motion and mensuration and distance changing around us total 25 marks social science की बात करें 15 marks की आएगी village town and trade motion on earth rural administration what is government and earth in the solar system total 15 marks 2 hours का paper आपका यह भी होना है और 100 marks लाने है मैसे paper होगा जिसमें आपको 85 plus score करना है अगर आप merit में आना चाह रहे हैं तो देखें ओल इंडिया यह exam होता है पूरे इंडिया से कोई भी इसको दे सकता है और 50% reservation यहां पर हर्याना के जो domicile है जो हर्याना के मून लिवासी हैं उनके लिए होता है क्लास 6 के लिए बात करते हैं इंग्लिश 25 marks आर्टिकल नाउन प्रोनाउन वर्ब्स प्रिपोजिशन डिग्री ओफ एड्जेक्टिव एंटोनियम सिनोनियम्स 25 मांक्स का यह सब आएगा यहां पर यह मांक्स दिये हैं कितने कि कितने मांक्स के क्वेश्चन साने हैं मैथमेडिक्स 25 मांक्स का एगा LCM SCF roman numerals percentage profit and loss mensuration fraction decimal mensuration line and angles 25 मांक्स हिंदी 10 नंबर क्यानी है भासा व्याकरण सबसंदशना क्रिया विलॉम्शर्द असुद्या असुद्या असुद्धन साइन्स 25 मांक्स चैप्टर आपके आने है रिप्रोडेक्शन इंप्रांट्स मेंटर नर्वस सिस्ट्रम हेल्थ इंडिजीज सेफ्टी एंड फर्स्टेड टोटल 25 मांक्स यह आपके चैप्टर वाइस दिये में हर चैप्टर से कितने मांक्स का आना है social science 15 marks के आएगी weather and climate, globes and maps, natural disaster, governing of country, global warming यहां पर यह 5 chapter है, 15 अंबर के आने है, total 100 marks, 2 hours का आपको time मिलेगा, 2 गंटे में आपको एपेपर करना होता है अगर class 5th के admission के लिए बात करें, total English जो आएगी 25 marks के आएगी जिसमें grammar के अंदर degree of adjective, verbs, noun, pronoun, antonyum, synonyms, article यह chapter आने है आपके और यह marking scheme दी हुई है, mathematics 25 marks, unitary method and roman numerals, division, multiplication and percentage, mensuration, line and angles, perimeter and area तो total 25 marks के आपकी mathematics आने है, अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी 10 marks की है, वर्ण, संग्या, सवनाम, वचन, लिंग, यह chapter आपके हिंदी में आने है साइंस की बात करें, तो total 25 marks की science आएगी, vitamin and minerals, the universe, health and disease, skeletal system और simple machine social science 15 marks, too much water, too little water, just kid goes to school, the value of flour, a river tail, और eating together यह सारे chapter आपके social science के अंदर आने है, दो घंटे का आपका paper होगा, descriptive paper होता है, 100 marks का paper आना होता है जैसा कि All India competition है, तो जो बच्चा 85 plus score करके चल रहा है, उसकी possibility होती है कि वो गुरकुल कुरुशेदर में selection ले सगे देखे, इसका जो paper होता है, वो descriptive mode में होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया और paper भी आपके वहीं पर submit हो जाते हैं, तो आपके पास में paper भी available नहीं होते हैं, लेकिन हमारे पास में इनके जो previous year के questions हैं, एवेलेबल होते हैं, क्योंकि हमारे बच्चे इन exams को देने के लिए जैसे ही बच्चा एक्जाम सेंटर से एक्जाम देके निकल कर आता है, तो हम उनसे question राइट कर लेते हैं, तो हमारे पास memory based question होते हैं, सारे बच्चों के, और result आपने हमारा देखा हुआ है, हमारे चैनल पर पढ़ा होगा है, तो अगर आप इसके लिए जोइन करना चाह र और ओफ-लाइन और ओफ-लाइन दोनों बैचिस हमारे यहां पर available हैं, जिस तरीके से आप जोइन करना चाहें, जोइन कर सकते हैं, उसमें आप live classes जोइन कर सकते हैं, या आप recorded classes अगर देखना चाह रहे हैं, तो वो भी जोइन कर सकते हैं, अगर आप full year के लिए जोइन करना वो complete कराया जाएगा, course complete कराने की जिम्मेदारी हमारी होती है, तो अगर आप इसको जोइन करना चाहें, तो जोइन कर सकते हैं, उसके लिए आप दक्षम officers academy का application play store से डाउनलोड कर लें, अधर्वाइस जो display पर आपको number show हो रहे हैं, उन पर आप call message करके जानकरी ले सकते हैं मैं आशा करता हूँ कि इसलेबस के बारे में मैं आपको पूरी जानकरी दे पाया हूँगा, अधर्वी जानकरी के लिए आप हमारे दीएवे number पर call message करके जानकरी दे सकते हैं, थैंक्यू